नमस्कार, आप देख रहे हैं Nav Samachar और मैं हूं आपके साथ तान्या पांडे। आज की खबर आ रही है हरियाणा से। जी हां, आपको बता दें कि किसान आंदोलन को आज पूरे 200 दिन हो गए हैं। इस मौके पर किसानों ने शंभू बॉर्डर पर एक कार्यक्रम भी रखा। इस कार्यक्रम में Paris Olympic wrestler Vinesh Phogat भी पहुंची। जब विनेश से पूछा गया कि वह विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के टिकट से भाग लेंगी, तो इसके जवाब में विनेश ने कहा कि वह यहाँ अपने परिवार से मिलने आई हैं। शंभू में हो रहे इस आयोजन के दौरान विनेश फोगाट ने किसानों की मांग को लेकर केंद्र सरकार को ज्यादा गंभीर रुख अपनाने के लिए कहा। उन्होंने कहा कि अपने अधिकार हासिल करने के लिए आवाज उठाना कोई गलत नहीं है, यह प्रत्येक व्यक्ति का अधिकार है। किसान संगठन भारतीय किसान यूनियन क्रांतिकारी गैर राजनीतिक और किसान मजदूर मोर्चा के सदस्यों ने विनेश फोगाट का विशेष रूप से सम्मान भी किया। विनेश फोगाट शंभू के बाद खनौरी संगरूर में आयोजित हो रहे किसानों के कार्यक्रम में भी शिरकत करेंगी। इस मौके पर जब प्रेस कर्मियों ने उनसे पूछा कि अगर कांग्रेस ने उन्हें टिकट देती है तो क्या वो हरियाणा चुनाव लड़ेंगी, तो इसका जवाब देते हुए विनेश फोगाट ने कहा कि मैं इस विषय पर कुछ नहीं बोलूंगी, मैं राजनीति बात पर नहीं करूंगी, मैं अपने परिवार के पास आई हूं। अगर आप इस बारे में बात करेंगे तो आप उनके संघर्ष और लड़ाई को बर्बाद कर देंगे। आज फोकस मुझ पर नहीं है, किसानों पर है। मैं यही अनुरोध करती हूँ, मैं एक एथलीट हूँ, मैं पूरे देश की हूँ, मुझे इस बात से कोई लेना देना नहीं है कि किस राज्य में चुनाव हो रहे हैं। मुझे इस बात से इतना पता है कि मेरा देश पीड़ित है, किसान परेशान है, उनके मुद्दे का समाधान होना चाहिए और इससे हर हाल में सरकार की पहली प्राथमिकता होनी चाहिए। हमें खालिस्तानी और बहुत कुछ कहा गया है। सरवन सिंह वहीं किसान नेता सरवन सिंह पंढेर ने इस मौके पर कहा कि आंदोलन को 200 दिन हो गए हैं, हमारे साथ बहुत अन्याय हुआ है, हम पर आरोप लगाए गए हैं, हमें खालिस्तानी और बहुत कुछ कहा गया है। हमने धूप, बारिश, सर्दी और का सामना किया और इस सब के बावजूद 200 दिनों तक शांतिपूर्वक आंदोलन जारी रहा। यह हमारे लिए एक बड़ी सफलता है। आयोजन के मौकों पर हमने किसानों को यहाँ एक साथ बुलाया है। वहीं विनेश फोगाट भी यहाँ पहुंची हैं, हमने उनका अभिनंदन किया। किसानों की बेटी किसानों के साथ खड़ी होंगी। ऐसी ही दिलचस्प खबरें जानने के लिए बने रहे हमारे साथ। Nav Samachar, बेबाक खबर हर समय। धन्यवाद।